हाई दोस्तों आप सब्सक्राइब है मैं हूँ आपकी दोस्ति गुप्ता और आज के वीडियो में मैं रिव्यू शेयर करने वाले हो वाव स्किन साइंस के ऐलो वेरा रेंज का दोस्तों यहां पर मेरे पास तीन प्रोड़क्त हैं अलो वेरा रेंज के यह तीनों प्रोड़क से आपके स्किन के लिए यह सब कुछ में आज के वीडियो में आप रोग को बताने वाली हुँ तो सब्चाहर ना की इस करते हैं था आज नौ्टिकिशन आप तब सके तो ऑज क्लिकिव करते हैं चुछे दोस्तों हम लग वाव Ai के Ki рук के फीस वाउस एलोवेरा हइडिटिंग फीस वाउस तो इस फीस वाउस को पसंद रहने की दो बज़े में इसका ब्रेश, दोस्तो इसका ब्रेश सिल्गान का run good बहुत ही सॉफ्ट है आप इसको फेस पे करते हो जब भी ठीक है जब भी आप फेस वास करोगे तो पिल्कुल भी आपके स्किन पर राफ नहीं रहेगा बहुत ही अच्छे दरह से क्लीन करता है और दूसरा इसका पसंद है इसका कैप यह रोटेटिंग सिस्टम के यानि लॉक बाहर आएगा जितनी सुरुद आप फेस वास ले सकते हो फिर रोटेट करके इसको लॉक करके रख सकते हो यह चीज मुझे पसंद है क्योंकि मेरे साथ ही अक्सर होता था कि फेस वास जो होता था मेरे पास अक्सर गिर के ना उसका कैप टूट जाता था और चाहा उसे पसंद है दोस्तों इसमें अलोवेरा तो ही है इसके साथ आपको हालोनिक एसीड और प्रोबिटामिन बीफाइब मिलता है हालोनिक एसीड इसकिन को हाइड्रेट करने में हेल्प करता है और प्रोबिटामिन बीफाइब इसकिन से इसको इंप्रूफ करने में हेल्प करता है डिव एक भूस्ट बोड चैरे करेंरे टो जो निकल जाता है और इसकिन डोर मिल्कूर्ण करना लगतती यह अगती है जैसे मैंने क्याम वैसे इस्ट आंगे जातना है बस आपको ढ़ंदे पट्रिध्द भूरण आखयता है कितनी ज़्यादा सॉफ्ट होगे ना मेरी स्किन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये फेस्वास सेकंड मैं यूज करने वाली होगा और स्किन साइंस के पील आफ जयल मास्क को दोस्तो इस पील आफ जयल मास्क को मैं एक काटोरे में निकाल लूँगी और पर एक ब्रेश की मदद से अपने फेस पे अप्लाई करोंगी दोस्तो इससे क्या होगा ना बड़ी आसानी से फेस पे लग जाता है पंदरा मेट अप्लाई करना उसके बाद इसको रिमूफ करना है दोस्तो इसमें अलोवेरा जल तो हई है साथ इसमें हैलोनिक असे प्रोविटामिन वी 5 भी है इसके उनको मुश्राइस करता है और हमारे कलर को ब्रैकिंग कंपलक्शन भी देता है और जो ब्लाक हैड्स होते हैं वाइट हैड्स होते हैं उन्हें रिमूफ करने में हेल्प करता है दोस्तो और सबसे हमको भी पील आफ लगाते हैं तो जब भी रिमूफ करते हैं तो बहुत जादा पीन होता है बहुत जादा दर्द होता है इसको निकालने में बिल्कुल भी आपको दर्दनी होगा यह मुझे बहुत पसंद आया है सच बतारी हूं क्योंकि पील आफ लिका आपको बता दें इन प्रोडक्ट को बनाने में जिन भी मटल के और शक्ता होती antargo also इंडिया से उन्टे जाता है जो इंडिया के बेस्ट वहां से उन्टे की जाते हैं हिमालین वाटर का इस्तमाल किया जाता है इन प्रोड़क्ट को बनाने के लिए और हाँ दोस्तों इसमें बिल्कुल भी कैमिकल नहीं है यह मतलब पैराविन फिरी है सेलफेड फिरी है मिनरस ऑइल इसमें नहीं है कोई भी आर्टिफिशल फिग्रेंस नहीं है सिलकॉन नहीं है कलर नहीं है तो यानि बिल्कुल सेफ है हमारे लिए बिल्कुल भी कैमिकल फिरी है दोस्तों वाव स्किन साइंस के जो भी वरकर्स है उनमें 80% महलाएं वरक करती है यानि महलाओं के क्रोथ में वाव स्किन साइंस का बहुत बढ़ा यूगदान है जब मैं इसे पढ़ाना म वाव स्किन साइंस की और आपको बता दें इसकी जो पैकजिंग है यानि इन्वार्मेंट को भी वाव स्किन साइंस के प्रोड़क्ट जो भी है उनकी पैकजिंग है वह बिल्कुल नुकसान नहीं करते 30% पोस्ट कंज्यूमर रिसाइक्लिन पैकजिंग के साथ ये आता है और ये सारी खासित इसे और भी खास बना रहते हैं दोस्तों मेरा पीला बिल्कुल सुक गया इसको रिमूफ कर रही हो रिमूफ करते वक मुझे बिल्कुल भी पैन नहीं हुआ उसके बाद थंडे पानी से मैंने फेस वास कर लिया अब मैं यूज कर रही हूँ है अलोवेर जेल है जो प्रोड़क्ट हो बाहर आएगा और उसके बाद आपको मसाज करनी है मसाज करते वक्त आपको बहुत ज़दा रिलैक्स फील होगा जी हां दोस्तों बहुत अच्छी तरह से मसाज करता है हमाई फेस को उसके बाद जब हम अपना अलोवेरा जेल यूज कर चुके तो दोस्तों मैंने वाव स्किन साइंस अलोवेरा रेंज को अपने फेस पर अप्लाई किया उसके बाद आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा मेरे फेस पर है मेरा फेस बहुत ही सॉफ एंड क्लीन नजर आ रहा है तो देखना दोस्तों कितनी अच्छी तरह से यह स्किन पर मेरे स्किन पर बहुत ही बहुत ही नजर आ रहा है मैंने अपने फेस पर कुछ भी नहीं लगाया थोड़ी से लिबिस्टिक लगाई है उसके बाद मेरे फेस पर नजर आ रहा होगा तो दोस्तों आप भी यह वाव स्किन साइंस के अलोवेरा रेंज को ट्राई कर सकते हो यह कैमिकल फिरी और इंडि ना की बात प्राइब कुछ अलगों तो कुछ अपना पन्सा अपना नहींट अगेश्य लिक्ताHAHA करूंगी और हाँ दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमें स्वाक्स में जरू बताना दोस्तों फिल्हार इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक ले जया हिन